व्यूअर्स, हम पढ़ रहे हैं कक्षा-9वी गणित ब्रिज कोर्स और आज हम इसमें पढ़ने वाले हैं पेज नंबर उनसाठ। तो पेज नंबर उनसाठ पे कार्यपत्रक छः दे रखा है और इसमें ए वाला क्वेश्चन है, पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचिए और इसका लंबार्धक या लंब समद्विभाजक खींचिए। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले तो पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचना है और फिर उसका लंब समद्विभाजक खींचना। तो बहुत ही आसान है यह प्रश्न। तो शुरू करते हैं, इसको हल करेंगे। सबसे पहले पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड खींच लेते हैं। तो रेखाखंड खींचने के लिए हम स्केल की सहायता से खींच लेंगे, पाँच सेंटीमीटर की नाप करेंगे इसमें। तो यहाँ, अ, बीच में सेंटर में कर लेंगे ताकि हमको इसका लंब समद्विभाजक खींचना आसान रहे। तो यहाँ पे जीरो पे एक बिंदु बनाया, दूसरा बिंदु पाँच पे और इसको मिला दिया। ये पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड हो गया है और हम इसे नाम भी दे देंगे। इस बिंदु को नाम दे देंगे ए, इस बिंदु को नाम दे दिया बी और इसकी जो माप है वह है पाँच सेंटीमीटर। अब हमें इस पाँच सेंटीमीटर के रेखाखंड पे एक लंब समद्विभाजक या लंबार्धक खींचना है। तो इसको खींचने के लिए हमें प्रकार की जरूरत होती है, ठीक है, ये वाला। और इसका समद्विभाजक खींचने के लिए हम ये जो पूरी दूरी है, ठीक है, पाँच सेंटीमीटर की दूरी है, तो इसमें आधी से अधिक दूरी ले लेंगे, ठीक है। इसमें हमें नापने की आवश्यकता नहीं, आधी से आ-, ज्यादा हो जानी चाहिए। तो यहाँ लगभग आधा होता है तो हम इससे ज्यादा ले लेंगे, ठीक है, आधी से अधिक माप ले लेंगे और इस माप से इन दोनों बिंदुओं से चाप खींच देंगे। तो सबसे पहले हम बिंदु ए पे रख देते हैं क्योंकि इसको आधा, आधे से अधिक वाला माप कर लिया है, ए पे, ए बिंदु पे रख दिया है और ए बिंदु से हम इस पे ऊपर एक चाप खींच देंगे इस प्रकार से। ये एक खींच दिया हमने और इसी प्रकार से नीचे भी खींच देंगे। तो यहाँ पर हमने नीचे भी खींच दिया है। अब हम इसी प्रकार को बिंदु बी पे रखेंगे और ये माप हमें वही रखनी, माप को बदलना नहीं है, जैसा था वैसे ही माप रखना है। अब इसको बिंदु बी पे रख दिया और पेंसिल से हम फिर से चाप खींच देंगे यहाँ पर। तो ये हमने ऊपर वाला कर दिया है और ये वाला नीचे। तो इस प्रकार से देखो ऊपर एक क्रॉस आया गया और एक नीचे क्रॉस है। तो यहाँ पर एक बिंदु यहाँ बनाएगा और एक बिंदु यहाँ बनेगा। तो ये जो ऊपर वाला बिंदु है इसको यहाँ पे बिंदु और एक बिंदु यहाँ है तो इस बिंदु को हम नाम दे देते हैं एम और इस बिंदु को नाम दे दिया एन। तो अब एम और एन को हम मिला देंगे तो यहाँ पे मिला देते हैं दोनों बिंदु को। ये एम से एन मिला दिया और यही जो एम एन है यही ए बी का लंब समद्विभाजक है, जो कि हमने कर दिया। बहुत ही आसान था। और जब भी किसी भी रेखाखंड का जो किसी भी नाप का हो उसका जब लंब समद्विभाजक खींचना हो तो जितने हमें माप दे रखी रेखाखंड की वह तो उसी माप का बना लेंगे। उसके बाद हम प्रकार से नाप लेंगे, आधे से अधिक दूरी ले लेंगे। ठीक है, नापने की आवश्यकता नहीं, केवल आधे से अधिक दूरी यहाँ पे ले लेना है प्रकार की सहायता से। एक चाप ऊपर एक चाप नीचे खींचना है, एक बिंदु से फिर दूसरे बिंदु पे वापस हम रखकर एक चाप ऊपर एक चाप नीचे खींच लेंगे और उन दोनों को मिला देंगे तो हमें लंब समद्विभाजक मिल जाएगा। इसके बाद अगला जो बी वाला क्वेश्चन है, इसमें लिखा पी क्यू का लंब समद्विभाजक खींचिए। लंब समद्विभाजक पर कोई बिंदु एम लेकर पी एम तथा क्यू एम को मिलाइए। पी एम सेंटीमीटर, तो यहाँ पी एम की माप लिखनी है और कितने सेंटीमीटर का है, और क्यू एम यहाँ सेंटीमीटर लिखा लिखना है तो क्यू एम की भी माप करनी है और वो कितने सेंटीमीटर है हम यहाँ लिख देंगे। और यहाँ जो पी क्यू का लंब समद्विभाजक खींचिए लिखा है तो यहाँ पी क्यू जो रेखाखंड हमें दे रखा है, ठीक है, पी क्यू रेखाखंड दे रखा है जिसका लंब समद्विभाजक खींचना है तो लंब समद्विभाजक उसी तरह से खींचेंगे जैसे हमने ऊपर करा था। उसके बाद लंब समद्विभाजक पर कोई बिंदु एम ले लेंगे और पी एम और क्यू एम, ठीक है, मतलब पी बिंदु से उस एम की दूरी, क्यू बिंदु से एम की दूरी हम माप कर यहाँ लिख देंगे। तो सबसे पहले हम पी क्यू का लंब समद्विभाजक खींच लेते हैं। तो लंब समद्विभाजक खींचने के लिए हम प्रकार लेंगे और प्रकार की सहायता से कैसे खींचेंगे, इसकी जो आधी से अधिक दूरी लेना, तो यहाँ पे ये आधी से अधिक हो गई है, ठीक है, आधी से अधिक दूरी लेकर इसी माप से दोनों बिंदुओं पर प्रकार का ये वाला जो भाग है पॉइंटर, ये बिंदु यह भाग रखकर पेंसिल से हम चाप खींच देंगे। तो सबसे पहले हम बिंदु P पर रख लेते हैं, ठीक है, आधे से अधिक दूरी ले ली है, P बिंदु पर हमने इसको रख दिया देखो, और ये आधे से अधिक दूरी है तो एक चाप ऊपर काटेंगे और इसी से एक चाप नीचे काट देंगे। इसको हमने P बिंदु पर रखकर एक चाप ऊपर और एक चाप नीचे काट दिया है। अब इसी को हम बिंदु Q पर रखेंगे, इसी माप को, क्योंकि हमें माप नहीं बदलना है, बिंदु Q पर रख दिया, एक चाप ऊपर काटेंगे और एक चाप नीचे।
अब हमें यहाँ दो बिंदु मिल गए, देखो इनको मिला देंगे। एक बिंदु तो ये वाला है और एक बिंदु ये है। तो इस बिंदु को नाम दे सकते हैं, मान लिया हमने इसको नाम दे दिया आर और इसको एस नाम दे देंगे। इन दोनों बिंदुओं को मिला देते हैं, तो आर से एस को मिला देते हैं। ये इसका लंब समद्विभाजक हो गया है। पी क्यू रेखाखंड का लंब समद्विभाजक हो गया है आर एस। अब हमें जो कहा गया था कि लंब समद्विभाजक पर कोई बिंदु एम लेकर पी एम तथा क्यू एम को मिलाइए, तो कोई सा भी बिंदु यहाँ पर इस लंब समद्विभाजक पर कोई सा भी बिंदु एम ले सकते हैं। तो हम यहाँ ले लेते हैं ताकि हमें आसानी से दिख भी जाए। तो ये बिंदु एम हो गया है। अब हमें पी एम और क्यू एम को मिलाना है, तो पी से एम को मिला देते हैं सबसे पहले। ये पी एम को मिला दिया हमने और क्यू एम, तो क्यू एम क्यू बिंदु यहाँ है और एम वहां पे है, तो क्यू एम को भी मिला दिया है, पी एम और क्यू एम को मिला दिया है। और अब हमें माप करके लिखना है, मिलाइए के बाद पी एम कितना सेंटीमीटर और क्यू एम कितना सेंटीमीटर है। तो हमें पी एम की दूरी नापनी है, तो पी एम की दूरी नापेंगे हम, इसको यहाँ से शुरू कर लेते हैं। तो जीरो यहाँ रखा है और यहाँ से यहाँ, तो ये चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, ये यहाँ पे आया चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो हम यहाँ लिख देंगे चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। अब हमें क्यू एम की माप करनी है, तो इसको भी माप लेंगे हम। तो यहाँ पर ये जीरो है और यहाँ से लगाकर यहाँ तक, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक ये भी चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, तो हम यहाँ पे भी लिख देंगे चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से हमने पी क्यू का लंब समद्विभाजक आर एस आर एस खींच लिया था। लंब सम लंब समद्विभाजक पर कोई बिंदु एम ले लिया, एम से पी एम और क्यू एम की दूरी भी हमने माप ली और यहाँ लिख दिए। तो यह बहुत ही आसान सा प्रश्न था, दोनों ही ए व बी वाले क्वेश्चन पेज नंबर उनसाठ के, और इससे हम लंब समद्विभाजक खींचना भी सीख जाएंगे, जिसका एक ही तरीका होता है कि जो रेखाखंड है उससे आधे से अधिक दूरी लेकर दोनों बिंदुओं से चाप काट लेंगे और चाप काटने से जो प्रतिच्छेद बिंदु प्राप्त होंगे उनको मिला देंगे, तो हमें लंब समद्विभाजक मिल जाएगा। इसके बाद प्रश्न नंबर दूसरा यहाँ दे रखा है जो कि पेज नंबर साठ पर है। तो पेज नंबर साठ भी हम करेंगे। तो दूसरा जो प्रश्न है वह है, क्या पी क्यू ए बी का लंब समद्विभाजक है क्यों? तो यहाँ दो प्रश्न है कि क्या लंब समद्विभाजक है और है तो क्यों बताना है। तो ये जो पी क्यू है, पी से क्यू ये वाला जो है, ये जो वाला जो रेखाखंड है, क्या यह ए बी पे लंब समद्विभाजक है और है तो क्यों? तो लंब समद्विभाजक उसी समय कहलाएगा यह जबकि यह जो पी क्यू है रेखाखंड ए बी को दो बराबर भागों में बांटता हो। तो दो बराबर भाग तब होंगे जब ए सी बराबर होगा सी बी के। यदि ये दोनों बराबर है मतलब ये लंब समद्विभाजक है, क्योंकि लंब तो है और यह इसको दो समान भागों में बांट रहा है या नहीं, तो हम देख लेते हैं कि क्या यह इसको समान भागों में बांट रहा है। तो हम इसको नाप लेते हैं। ए से सी की दूरी, ए से सी की दूरी है लगभग तीन सेंटीमीटर और सी से बी की दूरी भी देख लेते हैं हम, तो सी से बी की दूरी भी लगभग तीन सेंटीमीटर ही है, मतलब ए सी बराबर है सी बी के। और तो हम यहाँ लिख देंगे हाँ या नहीं, तो हम लिख देंगे हाँ, क्योंकि जो पी क्यू है वह ए बी का लंब समद्विभाजक है। और कारण, कारण लिख देंगे ए सी बराबर है बी सी, क्योंकि ये दोनों बराबर है, मतलब ये दो बराबर भागों में बांट दिया है। इसका मतलब है जो पी क्यू है या ए बी पे लंब समद्विभाजक है। इसके बाद अगला जो प्रश्न है, फिर हमें बताना है कि ये जो पी क्यू है यह ए बी का लंब समद्विभाजक है, और यदि है तो क्यों। तो यहाँ पी क्यू जो है लंब तो है इस पे, क्योंकि यह समकोण बना रहा है, लंब तो है, लेकिन लंब समद्विभाजक उसी समय होगा जब ए सी बराबर होगा सी बी के। तो हम इसको नाप लेते हैं, तो ए सी का माप है तीन सेंटीमीटर और सी बी का है चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो यह तो तीन सेंटीमीटर का है और यह चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर का, तो इसको दो समान भागों में नहीं बांटा इसने, इसलिए पी क्यू ए बी पर लंब समद्विभाजक नहीं है। तो सबसे पहले हमें बताना कि लंब समद्विभाजक है, तो हम लिख देंगे नहीं, और इसका कारण है, कारण क्या लिखेंगे, ए सी बराबर नहीं है बी सी के। तो इस प्रकार आप समझ ही गए होंगे कि लंब समद्विभाजक किस स्थिति में हम कहेंगे। तो इस प्रकार पेज नंबर साठ के भी दोनों प्रश्न हो चुके हैं। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।